तो हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji। आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास हमारी जो टेंथ है उसके चैप्टर नंबर नाइन जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। गोलीय दर्पण क्या होता है, उत्तल दर्पण किसे कहते हैं, अवतल दर्पण किसे कहते हैं, पिछले वीडियो में देख चुके हैं। और आज के इस वीडियो में हम टोटल तीन टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। पहला टॉपिक होगा कि भाई क्या होता है वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी चीज कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने के वो कौन तीन से नियम हैं जो हमें याद रखने होते हैं। वो नियम पेपर में पूछे नहीं जाते, लेकिन अगर आपको न्यूमेरिकल करना है, अगर आपको कॉन्सेप्ट को समझना है तो वो नियम समझने जरूर होंगे, अन्यथा आप आगे की पढ़ाई नहीं कर पाओगे। उसके बाद हम बात करेंगे कि गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। सेशन कितना भी लंबा क्यों ना हो, लेकिन मजा आने वाला है बच्चों। चलें शुरू किया जाए कहानी। चलो भाई शुरू करते हैं आज की इस कहानी को। हमने टाइम चेंज कर दिया है, अब आपको सेशन डेली आठ बजकर पंद्रह मिनट पर मिलेगा शाम को, और मुझे लगता है कि ये टाइम काफी अच्छा होगा। ठीक है, इसी टाइम पे हम लोग क्लास करेंगे। अब मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि मेरी आवाज आ रही है कि नहीं। चलो भाई, मेरी आवाज वगैरह आ रही है सारे बच्चों को, ये काफी अच्छी बात है। ओके डन। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा है कि क्या होता है आभासी और वास्तविक प्रतिबिंब, इसे हम कैसे समझेंगे। मान लीजिए कि बच्चों हमारे पास एक कोई भी दर्पण है, कोई भी दर्पण है, बहुत अच्छे से समझिए। मान लीजिए कि हमारे पास ये कोई एक दर्पण है और इस दर्पण का हमने नाम रख दिया है कौन सा, अवतल दर्पण है, क्योंकि इसमें पॉलिश जो है ना वो उभरे हुए तल पर है। अब आपको ये बात पता है कि इसे हम मुख्य अक्ष कहते हैं, है ना। ये इसका फोकस होगा और ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा। कैसे चित्र बनाना है मैं आगे बताऊंगा। अब मान लीजिए मेरे प्यारे बच्चों कि एक हमारे पास कोई ये यहां पर वस्तु रखी है, ठीक है, यहां पे कोई वस्तु रखी है और प्रकाश की किरणें चलती हैं और चलने के बाद ये सीधे प्रकाश की किरण चली और फोकस से गुजर गई। दूसरी भी जो हमारी प्रकाश की किरण है वो गुजर गई हमारी कहां से, वो भी गुजर गई हमारी फोकस से। एक जाएगी फोकस से गुजर जाएगी और दूसरी भी गुजर गई हमारी कहां से, फोकस से। हमने इनको मिलाया, हमने देखा कि यहां पे ये दोनों एक दूसरे को कट कर रहे हैं। देखो यह नियम आपको नहीं पता है, मुझे पता है, लेकिन बहुत पहले अच्छे से समझ लो। तो एक बात मुझे पता चला कि जब प्रकाश किरणें वास्तव में मिलती हुई प्रतीत हो तो वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा, और जब प्रकाश किरणें आभासी यानी कि हमें सिर्फ प्रतीत हो कि भाई कैसे न कैसे मिल रही होंगी तो आभासी प्रतिबिंब बनेगा। इसे हम ऐसे ही अपने शब्दों में लिख लेंगे, अभी ऑटोमेटिक आपको ये चीजें समझ में आने लगेंगी। तो मान लीजिए हमें परिभाषा लिखना हो कि वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, तो हम एक तरह बीच में लाइन खींचेंगे और यहां लिखेंगे वास्तविक प्रतिबिंब। परिभाषा ऐसे ही पेपर में भी लिखना है।
वास्तविक प्रतिबिंब, और अंतर पेपर में आता जरूर है, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा जरूर। वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब, ये है वास्तविक प्रतिबिंब और ये है हमारा आभासी प्रतिबिंब। चलिए समझने की कोशिश कीजिए, वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं? जब, जब प्रकाश किरणें, प्रकाश किरणें वास्तव में मिलकर, वास्तव में मिलकर प्रतिबिंब बनाती हैं। क्या करती हैं? प्रतिबिंब बनाती हैं। अब एक बात हम आपको बता देते हैं कि जब प्रकाश किरणें मिलती हैं, जहां पर कट करती हैं, वहीं प्रतिबिंब बनता है। कैसे बनता है सब बताया जाएगा। जब प्रकाश किरणें वास्तव में मिलकर प्रतिबिंब बनाती हैं तब प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक होता है। और आपको हम बता दें, जो भी प्रतिबिंब हमारा वास्तविक प्रतिबिंब होगा वो प्रतिबिंब हमेशा हमारा उल्टा प्रतिबिंब होगा। इस चीज को आप नोट कर लो। वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टा प्रतिबिंब होता है। वास्तविक प्रतिबिंब कैसा प्रतिबिंब होता है? वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टा प्रतिबिंब होता है। कभी भी ये प्रतिबिंब हमारा सीधा नहीं हो सकता। ओके my dear, यहां तक सभी को समझ में आ गया है? ओके नोबिता, चले अब यहां पे देखो बच्चों, इसको देखिए, जब, जब प्रकाश किरणें, जब प्रकाश किरणें वास्तव में ना मिले, वास्तव में ना मिलकर, ना मिलकर केवल मिलती हुई प्रतीत हो, मिलती हुई प्रतीत हो, तब आभासी प्रतिबिंब बनता है। अब मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा अभी, तब आभासी प्रतिबिंब बनता है। अभी समझ लीजिए, फिर अभी आपको क्लियर करूंगा मैं सारी चीजें। और बेटा जो भी आभासी प्रतिबिंब होता है, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा कि आभासी प्रतिबिंब कैसा होता है। आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतिबिंब होता है। आभासी प्रतिबिंब सदैव कैसा होता है? सीधा प्रतिबिंब होता है। और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव कैसा होता है? उल्टा प्रतिबिंब होता है। ये क्वेश्चन आपसे पेपर में आ सकता है। ओके, आप मेरा रिकॉर्डेड वीडियो देखते हैं, बहुत बढ़िया बेटा, ठीक है। तो याद रखिएगा इस बात को कि आभासी प्रतिबिंब सीधा प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा प्रतिबिंब। ओके, आ गई इतनी बात समझ में। अब हमारे पास दूसरा टॉपिक है और इस दूसरे टॉपिक का नाम है कि भाई गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। अब गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनते हैं वो पहले बात करते हैं। गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनेंगे, बहुत प्यार के साथ समझने की प्लीज कोशिश करें। पहली चीज, पहला होगा अवतल दर्पण, जो आपके सिलेबस में है, अवतल दर्पण। और मेरे प्यारे बच्चों दूसरा होगा उत्तल दर्पण। पहला होता है अवतल दर्पण और दूसरा होता है उत्तल दर्पण, ठीक, आगे मेरी बात सुनो। और तीसरा समतल दर्पण, ठीक। अब जब प्रतिबिंब बनने की बात होती है, ये सब अभी हमने कभी ये पहले नहीं पढ़ाया समतल दर्पण वगैरह। जब प्रतिबिंब बनने की बात होती है, अवतल दर्पण में टोटल छह स्थितियां हैं। हम आपको छह तरीके के पिक्चर बना के दिखाएंगे। और उत्तल दर्पण में हमारी दो स्थितियां हैं और समतल दर्पण में एक स्थिति है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। हम इन सभी को आपको बना के दिखाएंगे, आप बिल्कुल भी बेफिक्र रहें, हम आपको बिल्कुल बना के दिखाएंगे, सारी चीजें हम आपको बना के दिखाएंगे, ठीक है। तो यहां तक तो इतनी बात सारे बच्चों को आ गई है समझ में। चलिए अब हम शुरू करते हैं, एक एक चीज आपको बताना शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से हमारे दर्पण में बनने के नियम होते हैं, प्रतिबिंब बनने के नियम होते हैं। तो हम यहां लिखेंगे कि प्रतिबिंब, हेडिंग है हमारी प्रतिबिंब बनने के नियम। बेटा बहुत प्यार के साथ समझना, ये Science है, थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब एक बार Science समझ में आ जाती है तो भाई इससे आसान हमारा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। ओके चले भाई, देखो प्रतिबिंब बनने के कौन से नियम हैं, कौन से वो नियम हैं जो प्रतिबिंब बनने में काम आएंगे। पहला नियम, मान लीजिए कि हमारे पास ये एक अवतल दर्पण है।
जिसका मुख्य अक्ष ये है, ठीक, और इसका फोकस ये है और इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर ये है। हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, यानी क्या सी होगा और क्या एफ होगा। सेंटर ऑफ कर्वेचर मतलब बेटा वक्रता केंद्र और एफ का मतलब फोकस होता है, ठीक। अब आप अपना प्रकार लीजिए, जो पेंसिल का नोक हो वो मान लीजिए ये है और जो प्रकार का नोक है वो ये है। प्रकार की नोक को ऐसे रखिए कहीं पर कॉपी पर और ऐसे एक चाप लगा दीजिए। लगा दिया आपने चाप। उसके बाद इस तरीके से इसमें पॉलिश कर दीजिए, हो गई पॉलिश। ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, हो गई ड्रॉ, ठीक। इस बिंदु को आप सी मान लीजिए, इस बिंदु को आप पी मान लीजिए, ठीक। इसके इसके बीच की दूरी को नाप लीजिए। मान लीजिए आपने नापा चार सेंटीमीटर आई, उसका आधा कीजिए और बीच में बिंदु यहां लगा दीजिए, यानी ये दूरी और ये दूरी आपस में बराबर होनी चाहिए। इस बिंदु को एफ मान लीजिए, ये सी हो गया और ये पी हो गया। इस तरीके से चित्र बन गया। बोलो बालक, इतनी बात समझ में आ गई? इतना काम ऐसे करना है जैसे हमने आपको बताया, ठीक। यहां तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब यही काम हमें कितनी बार, क्योंकि हम लोग देखेंगे बच्चों तीन नियम टोटल, तो हमें तीन बार बताना है ना, तो इसलिए देखो हम इसको तीन बार बता रहे हैं आपको, ठीक है। हम आपको इसको तीन बार बता रहे हैं। एक ये पहला, उसके बाद ये दूसरा, ठीक है, और ये बच्चों हमारा तीसरा, ठीक है। टोटल हम तीन बार बताएंगे। अब इसी तरीके से ये दूसरा नियम बेटा और ये तीसरा नियम, नियम बता रहे हैं। इसी तरीके से हम उत्तल की बात करेंगे, तो ये है उत्तल दर्पण, ठीक है, यह है उत्तल दर्पण। बहुत प्यार के साथ समझो, इसको भी तीन बार बनाना पड़ेगा। अब क्या होगा कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ये इधर से बनेगा, इसलिए इसका सी इधर होगा और एफ इधर होगा, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई परेशानी नहीं है। ये कौन सा दर्पण बना दिया? उत्तल दर्पण। हमें टोटल छह स्थितियां देखनी है ना भाई, तीन इसकी, तीन इसकी, हमें तीन नियम देखने हैं। तीन नियम कौन कौन से हैं? अब पहला नियम, हम आपको एक गाना सुनाएंगे प्यार के साथ, अभी देखना बेटा। मान लीजिए प्रकाश की किरण ऐसे समांतर आ रही है, ठीक, तो हम इसका नाम क्या रखेंगे? ये हमारी कौन सी प्रकाश की किरण है? समांतर आ रही है। तो बेटा समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, ठीक है। तो पहला नियम क्या हो गया कि अगर प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी।
समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी। ठीक, उसके बाद यही नियम इसके भी लिए लागू होगा कि समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, लेकिन अब गलत हो गया क्योंकि ये दर्पण है और इसमें पॉलिश है ना, तो उधर क्रॉस करके नहीं जा सकता। तो अब क्या होगा, ये इधर जाएगा, लेकिन इसके पीछे जब कोई यहां से देखेगा तो उसको लगेगा कि ये यहां से आ रही है, यानी कि ये एकदम सीधी ऐसे लाइन बना दोगे। तो पता चला कि समांतर से आएगी तो फोकस से जाएगी या जाती हुई प्रतीत होगी। ठीक है, बात समझ में आ गई कि समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, समांतर आएगी तो फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी। सिंपल सी बात। ठीक है, अब देखो, अब एक प्रकाश की किरण इसमें फोकस से आ रही है, यानी कि ऐसे आ रही है कि फोकस से जाएगी ऐसे, तो बेटा फोकस से आ रही है तो समांतर हो जा रही है, यानी कि इसी का जस्ट उल्टा। तो मतलब समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, फोकस से आएगी तो समांतर हो जाएगी। ठीक है, तो यही लागू यहां करते हैं कि ऐसे आ रही थी ऐसे, और ऐसा लग रहा है कि ये प्रकाश की किरण यहां से आ रही है ऐसे, है ना, ऐसा लग रहा है कि ये प्रकाश किरण ऐसे आ रही है, लेकिन इसको क्रॉस नहीं कर सकती ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे आ रही है तो पैरेलल हो जाएगी। बात समझ में आ रही है कि नहीं बोलो? ठीक है, तो ये हमने सीखा कि भैया समांतर आ, आएगी तो फोक, समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी या जाती हुई प्रतीत होगी, फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी तो समांतर हो जाएगी। एरो का बहुत बड़ा रोल है, ये एरो ही आपको आगे लेके जाएंगे। बेशक आपको ये कठिन लग रहा हो, ठीक है सर पिछले चैप्टर कब कराओगे? बेटा ये फिजिक्स का पहला चैप्टर है और हम पहला चैप्टर करा चुके हैं केमिस्ट्री का, इसके बाद हम एक बायो का चैप्टर कराएंगे। ठीक है, समझने की कोशिश करो, ये तभी समझ में आएगा, बीच से समझोगे तो समझ में नहीं आएगा। ठीक है, फिर अब दूसरा देखो, दूसरा है कि सेंटर पे से जाएगी तो सीधी सीधी जाएगी। देखो समझने की कोशिश करें, ठीक है, समझने की कोशिश करें, थोड़ा इस चित्र को बड़ा करते हैं, बहुत छोटा है ये। ठीक है, अब देखो बेटा तीसरा नियम क्या है कि सेंटर से आएगी तो बेटा जैसे आ रही है वैसे ही वापस हो जाएगी, यानी सेंटर से किरण अगर जा रही है तो वैसे ही सेंटर से वापस चली जाएगी, जैसे सेंटर से जा रही है वैसे ही सेंटर से वापस हो जाएगी। ठीक, अब इसके लिए लागू करते हैं वही नियम कि सेंटर से जा रही है ऐसा लग रहा है कि प्रकाश की किरण ये सेंटर पे जाके मिलेगी, ऐसा हमको लग रहा है कि ये प्रकाश की किरण ऐसे सेंटर से पास कर रही है। तो बेटा ऐसे जा रही थी ना, जैसे इस पॉइंट पे जाएगी टकरा के वापस आएगी, ऐसे जाएगी ऐसे ही वापस उसी रास्ते से लौट जाएगी। अगर ये सेंटर पे जा रही होती तो यहीं से टकराती वापस हो जाती। ये तीन नियम हैं जो कि हमारे लिए काम आएंगे, ठीक है। आ गई मेरी बात समझ में? तो हम एक गाना भी बना सकते हैं कि भैया पैरेलल आएगी तो फोकस से जाएगी, फोकस से आएगी तो पैरेलल हो जाएगी, सेंटर से जाएगी तो सीधी सीधी जाएगी। सिंपल सी बात है, सारे नियम याद हो गए। आप मान के चलो कि छह नंबर पक्के हो गए आपके, क्योंकि जब हम जब हम इसको करेंगे, जब हम इससे इमेज फॉर्मेशन का काम करेंगे, यानी कि हम प्रतिबिंब बनाएंगे, तो बहुत काम आएगा ये। न्यूमेरिकल लगाते वक्त भी ये काम आएगा। सिंपल सा सॉन्ग है, याद कर लेना कि सर ने बताया था कि पैरेलल आएगी, पैरेलल मतलब समांतर, समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, फोकस से आएगी तो समांतर हो जाएगी, सेंटर से पास करेगी तो सीधी सीधी जाएगी। ओके डियर सर, समांतर आएगी तो फोकस से जाएगी, फोकस से आएगी तो समांतर हो जाएगी, वक्ता केंद्र से आएगी तो सीधी सीधी जाएगी। ये कह रहे हैं अभिषेक चौधरी जी। वेरी गुड अभिषेक बेटा, ठीक है, आगे बात समझो। अब हम बात करते हैं कि गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। हमने आपको बताया था कि अवतल दर्पण की छह स्थितियां हैं और उत्तल दर्पण की दो। तो पहले हम अवतल की छह बताएंगे, ठीक है। पहले हम बात करेंगे उत्तल दर्पण की छह स्थितियों की। देख लेते हैं पन्ना हमारा लॉक है कि नहीं। हाँ भैया लॉक है। चलो मालिक, थोड़ा हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं पेज, थोड़ा हमारे पास पेज हो जाएंगे अच्छे। तो गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। तो अब हम गोलीय दर्पण में हम पहली हेडिंग डाल देंगे और ये डाल देंगे अवतल दर्पण द्वारा, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना, ये हम लोग अब करने जा रहे हैं। ठीक, छह केस हैं, बहुत प्यार के साथ समझो। तो चलो भाई, पहले हम आपको एक चार्ट दिखा देते हैं जो आपकी बुक का है। दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल झकाझक एकदम, बहुत अच्छे से देखो बेटा। किसी अवतल दर्पण द्वारा बिंब विभिन्न स्थितियों के लिए बने प्रतिबिंब, है ना। पहले हम अपनी वस्तु को कहाँ रखते हैं? पहले हम अपनी वस्तु को रखते हैं अनंत पर। अनंत क्या होता है हम बताएंगे। सी से परे, परे मतलब होता है दूर, फिर सी पर, फिर सी और एफ के बीच, फिर सी पर एफ पर, फिर पी और एफ के बीच। ठीक, पेपर में क्वेश्चन कैसे आएगा मैं बताऊंगा, क्वेश्चन पेपर में कैसे आएगा, टेंशन मत लो, ठीक है, मैं बताऊंगा अभी, बिल्कुल भी टेंशन मत लो। ये सारे हम पहले बना के देखते हैं। पूरी टेबल जुबान पर होगी गारंटी के साथ, रटना नहीं पड़ेगा। चलिए भाई बनाना शुरू करते हैं इसको, ठीक है, देखते हैं, बनाना शुरू करते हैं।
मान लीजिए बच्चों पहला केस, ठीक, पहले हम इसको अलग से बता देते हैं आपको, यहीं पे बता देते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये हमारे पास क्या है, अवतल दर्पण। टोटल हम छह केस करेंगे, ठीक, टोटल छह केस होंगे। ये हमारा, ये हमारा क्या है, मुख्य अक्ष, ये लाल क्या है, पी, ये क्या है लाल हमारा एफ, और ये लाल मेरा क्या है, सी। बहुत ज्यादा क्लोज हो जाएगा ना। ये लाल हमारा क्या है, एफ, और ये लाल हमारा क्या है, सी, ठीक है। ये पहला केस था। पहले केस में हमें वस्तु को कहाँ रखना है, वस्तु अनंत पर है। कहाँ है मेरे लाल वस्तु, वस्तु अनंत पर है, ठीक। फिर इसी तरीके से दूसरा केस होगा, है ना, इसी तरीके से दूसरा केस होगा, उसमें वस्तु को कहीं रखेंगे। फिर इसी तरीके से तीसरा केस होगा, है ना, उसमें भी हम कहीं वस्तु को रखेंगे। भाई इसी तरीके से केस करेंगे। हाँ, अभी सारे केस हम आपको बताएंगे, तीन तो इसी पेज पे बता देंगे, ठीक। हम्म, देखो पहला केस, वस्तु कहाँ होगी, अनंत पर। ये देखो अनंत पर हमने वस्तु को रख दिया। अनंत पर मतलब क्या होता है, बोर्ड से बाहर थोड़ी ना चले जाएंगे, है ना, यही इस रेखा से बाहर बना देंगे, ठीक। और अभी हमने आपको समझाया था कि प्रकाश किरण जब क्या होती है, पैरेलल आती है तो कहां से जाती है, फोकस से जाती है, ठीक। और बेटा यही काम इधर भी होगा कि पैरेलल आएगी तो फोकस से जाएगी, है ना, बात समझ में आ गई। तो यहां देखो पैरेलल आई फोकस से गई, पैरेलल आई फोकस से गई, जहां पर मिलेगी वहीं प्रतिबिंब बना देगी। यानी एक बात हमको पता चली कि ये जो प्रतिबिंब हमको मिलेगा ये कहां पर मिलेगा, यानी ये प्रतिबिंब का हमें क्या बताना है, इस प्रतिबिंब की हमें जगह बतानी है, पोजीशन बतानी है, कहां मिलेगा, इसका स्थान बताना है। हमें बेसिकली कितनी चीजें बतानी पड़ती हैं जब हमें किसी को बताना होता है, तो हमें उसकी प्रकृति बतानी होती है, हमें उसकी स्थिति बतानी होती है, और हमें ये बताना पड़ता है कि ये कैसा बना हुआ है। तीन बातें बतानी है। पहली बात हमको बतानी पड़ती है इसकी स्थिति, दूसरी बात बच्चों बतानी पड़ती है इसकी प्रकृति, और तीसरी बात बतानी पड़ती है मेरे प्यारे बच्चों इसका आकार। तीन बातें बतानी पड़ती हैं, ठीक है, तीन बातें बतानी पड़ती हैं। देखो स्थिति, प्रकृति और आकार। बेटा ये स्थिति, स्थिति मतलब कहां पर बना है, ये फोकस पर बना है।
प्रतिबिंब कहाँ बना है? फोकस पर। प्रकृति बेटा फोकस पर बना है ना, ये आभासी प्रतिबिंब बनेगा, सॉरी वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। और हमने आपको बताया था कि वास्तविक प्रतिबिंब जब बनेगा तो कैसा बनेगा? उल्टा। आपको दिख नहीं रहा उल्टा, जब जूम करोगे तो आपको उल्टा दिखाई देगा। ठीक है सर, आप बहुत अच्छे से पढ़ाते हो, मुझे अच्छे से समझ में आता है। बेटा अभी आपको यहाँ अच्छे से समझ में आ रहा है ना, अभी जब ऐप पर क्लास करोगे और अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि वहां कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। ठीक, अब उसके बाद आकार के बारे में बात करते हैं। आकार के बारे में बहुत छोटा है आकार इसका जो है ना वो बहुत ज्यादा छोटा है। ये पहला काम हो गया भाई। ये क्या है हमारी? ये हमारी वस्तु है। ठीक, अब यही चीज हम इसके लिए करते हैं। अब हम अपनी वस्तु से कहते हैं ऐसा है, अब तुम थोड़ा खिसक जाओ, है ना, इधर बन जाओ। अब ये आई वस्तु यहां बन गई। ठीक, और हमने कहा वस्तु कहाँ है? वस्तु सी से परे। परे का मतलब क्या होता है बेटा? दूर, है ना, यानी यहां रखा। अब प्रकाश की किरण चली झुक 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 झुक, कहां से गुजरेगी? अब दूसरी प्रकाश की किरण, हमारे पास बहुत सारे नियम हैं, चाहो तो फोकस से गुजार दो और यहां पे मिला दो, देखो ऐसे भी बन सकता है, और चाहो तो इसको सी से गुजार दो बेटा। और आप नोटिस कर रहे होगे कि प्रतिबिंब हमेशा उसी जगह पे बन रहा है, बार बार वहीं पे कट कर रही है, देखो यहीं पे तो कट कर रहा है, तो मतलब दोनों सही हैं। तो हम एक काम करते हैं, हम ये सी वाला बना लेते हैं, ज्यादा बढ़िया रहेगा। ठीक, सी वाला बना लेते हैं। ठीक, अब बेटा जहां पे ये कट हुआ, देखो ये ऐसे गई डिग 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 डिग, ये ऐसे गई डिग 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 डिग, जहां पे कट हुई, कहां कट हुई? यहां पे कट हुई, और यहीं पे क्या बन गया? प्रतिबिंब बन गया। अब मुझे बताओ ये स्थिति कहां बनी, ये कहां पर बना? सी व एफ के बीच। प्रतिबिंब कहां बना? सी व एफ के बीच। सी को क्या कहते हैं? वक्ता केंद्र। एफ को क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। ठीक है, आगे मेरी बात समझ में। उसके बाद प्रतिबिंब बना कैसा? ये वास्तविक बना बेटा, और वास्तविक है इसीलिए क्या है? उल्टा है, है ना। अच्छा, कैसे पता चला कि वास्तविक बना? हमारी प्रकाश किरणें जबरदस्ती नहीं मिल रही हैं कि हम इनको जबरदस्ती मिलाए दे रहे हो। प्रकाश किरणें हमारी जबरदस्ती नहीं मिल रही हैं। प्रकाश किरणें को हम क्या कर रहे हैं? प्रकाश किरणों को हम क्या कर रहे हैं? जबरदस्ती नहीं मिला रहे हैं कि जबरदस्ती मिल रही हो हमारी प्रकाश किरणें, है ना। तो वास्तविक और उल्टा, बहुत छोटा, लेकिन यहां क्या है? छोटा है, बहुत छोटा नहीं है, वस्तु से थोड़ा छोटा है, तो हमने क्या लिख दिया कि छोटा।
है ना, वस्तु से छोटा बन रहा है। अब आओ भाई तीसरे केस पे चलते हैं। वस्तु को तनिक और खिसकाओ, इसको फोकस पे से आ, इसको सी के पास ले जाओ। चलो भैया इसको हम सी के पास ले जाते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पेपर में आता है। वस्तु सी पर हो, ये पेपर में आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लो, ठीक है। वस्तु कहाँ हो? सी पर हो। अब देखो क्या हुआ, प्रकाश किरण चली, कहां से गुजरेगी? फोकस से, ठीक है। कहां से गुजारा सर ने? फोकस से। दूसरी कहां से चलेगी? सी से। कहां से इस, अब इसको कहां से गुजारेंगे हम? ऐसे आएगी, ऐसे तो आएगी बेटा, है ना। ये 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 मजा नहीं आ रही है इसमें, ठीक है, तिरछा हो गई हमारी, मजा नहीं है। रुक जाओ फिर से बनाते हैं, सीधी सीधी बनाते हैं भाई, टेढ़ी टेढ़ी नहीं, ठीक। ओके, आपने जब इसको बनाया, आपने एक चीज नोटिस की कि ये प्रतिबिंब जो हमारा बन रहा है वो यहीं पर आके बन रहा है, देखो ऐसे, यानी कि अगर हम अपनी वस्तु को यहां रख रहे हैं तो इसका प्रतिबिंब हमारा यहां बन रहा है, है ना। और जब आप इसको बनाओगे तो आपको पता चलेगा कि यार प्रतिबिंब जो बनता है हमारा वो तो वस्तु के बराबर बन जा रहा है, यानी कि ये सी पर ही बन जा रहा है और वास्तविक तो बन रहा है और उल्टा भी बन रहा है, लेकिन ये वस्तु के बराबर बन रहा है। मैं जिस तरीके से खड़े होके पढ़ा रहा हूं मैं ही जानता हूं, क्योंकि हमारे हाल बहुत ज़्यादा बेहाल है, बहुत ज़्यादा बेहाल है। मैथ की क्लास कब से हो रही है बेटा? डेली होती है, एक दिन मैथ होती है, एक दिन Science होती है, एक दिन मैथ होती है, एक दिन Science होती है। मेरे हाल बहुत ज़्यादा बेहाल है, मेरे पूरे लेफ्ट वाले पैर में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है। मैं जिस तरह पढ़ा रहा हूँ मैं ही जानता हूँ, लेकिन अब ये है कि पढ़ाना है आप लोगों को। मुझे थोड़ा चोट लग गया था, ठीक। चलो तो यहाँ तक समझ में इतनी बात आ गई है, इंपॉर्टेंट थे। अब आते हैं हम चौथे पॉइंट पे। चौथे में क्या करेंगे, वस्तु को थोड़ा और खिसकाएंगे, सी और एफ के बीच ले आएंगे। बेटा चौथे पॉइंट पे आते हैं और चौथे पॉइंट पे आएंगे तो चौथा पॉइंट कहाँ है, वस्तु कहाँ रखेंगे, वस्तु सी व एफ के बीच रखेंगे।
ठीक, चलो यहां रख देते हैं ऐसे यहां। अब क्या होगा, प्रकाश किरण चलेगी, कहां से गुजरेगी? फोकस से गुजरेगी। दूसरी प्रकाश किरण कहां गुजरेगी? फोकस से गुजरेगी। फिर कहां जाएगी? ऐसे जाएगी। अब आप देखोगे कि जो आपका प्रतिबिंब बन रहा होगा, अब आप नोटिस करोगे कि आप अगर यहां पर वस्तु को रखते हो, उसके बाद प्रकाश किरण चलती है, फोकस से गुजरती है, दूसरी प्रकाश किरण फोकस से जाएगी, है ना, फिर उसके बाद ये यहां आके कहीं मिल जा रही है, है ना बच्चों, और यहां पे ये हमारा प्रतिबिंब बना दे रही है, यानी कि ये जो प्रतिबिंब बन रहा है वो सी से दूर बनेगा। प्रकाश किरण गई, यहां से सीधे ऐसे निकल गई, फिर ये वाली फोकस से गई और जाने के बाद ऐसे निकल गई। आपने देखा कि ये हमारी वस्तु थी और ये हमारा प्रतिबिंब था, ये हमारी वस्तु थी और ये हमारा प्रतिबिंब था। ठीक, ओके बच्चों, इसमें क्या हुआ कि हमारी जो वस्तु थी ये स्थिति कहाँ बना? सी से दूर, सी से दूर। और कैसा प्रतिबिंब है? वास्तविक है बेटा। और वास्तविक के साथ साथ कैसा है? उल्टा है। और कैसा है? ये प्रतिबिंब का साइज बड़ा है, देखो बड़ा प्रतिबिंब बन रहा है। यहां तक सारे बच्चों को समझ में आ गया? सर ऐप पर रिकॉर्डेड वीडियो कब से मिलेगा? कौन से सब्जेक्ट का बेटा? ऐप पर लाइव क्लास होता है, जो बच्चे ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेंगे उनका लाइव क्लास होता है डेली शाम को छह बजे और हिंदी इंग्लिश का आठ बजे। चले तो सी और एफ के बीच, ठीक। अब उसके बाद फिर क्या हुआ, चौथे पे आ जाओ, चौथा हो गया, पांचवे पे आओ। अब हम कहाँ रखेंगे अपनी वस्तु को? फोकस पर रख देंगे, है ना, इनके बीच रख चुके, अब कहाँ रखेंगे? फोकस पर रखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, जिसको हम इंपॉर्टेंट बोल दें उस पर टिक लगा लेना।
ये बेटा देखो, अभी प्रकाश किरण कहाँ से जाएगी? फोकस से जाएगी। दूसरी प्रकाश की किरण कहाँ से जाएगी? ये प्रकाश की किरण यहाँ से है ना, और ये प्रकाश की किरण ऐसे जाएगी और टकरा के उससे ऐसे वापस आ जाएगी, टकरा के ऐसे वापस आ जाएगी। बोलो इतनी बात समझ में आ गई? ये वाली लाइन थोड़ा तिरछी हो गई है, ठीक। यहां पर सी करो, सही नपा नहीं है, ठीक है। आगे बात समझ, इससे क्या पता चला कि ये हमें प्रकाश जब तुम बनाओगे ना बेटा क्लियर आएगा। ये तीसरे कहाँ है, हमारी वस्तु कहाँ है? वस्तु फोकस पर है ना। अब ये हमारी जो प्रकाश किरणें कैसी हैं? समांतर हैं, ये समांतर हैं, समांतर है, कहीं पर दूर जाके मिलेंगी। इसका मतलब है कहां पर जाके मिलेंगी? हमने मान लिया कि ये अनंत पर जाकर मिलेगी। यानी यहां से पता चला कि प्रतिबिंब जो बनेगा वो कहां बनेगा? अनंत पर जाके बनेगा। अनंत पर बनेगा लेकिन उल्टा बनेगा ना, तो वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा, वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा, और वस्तु से बहुत बड़ा बनेगा, वस्तु से बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनके तैयार होगा। ठीक है, सारे बच्चों को क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो अब यहां पे आ जाओ, यहां पे आ जाओ, यहां पे बहुत अच्छे से देखो। अब हम अपनी वस्तु को यहां रख देते हैं, ठीक ऐसे, और इस तरीके से ये प्रकाश की किरण ऐसे गई, जाने के बाद ये गुजर गई ऐसे, यानी प्रकाश की किरण पहले ये वस्तु है, प्रकाश किरण चली, फोकस से गुजर गई। दूसरी प्रकाश की किरण, अब आपको तो पता ही है, यहां से जाएगी पहले और जाने के बाद सीधे आएगी और इससे गुजर जाएगी ऐसे, है ना। अब जब आप इसको गुजारोगे तो आपको लगा कि यार ये तो फैल रही हैं ऐसे, ये कहीं फैल रही हैं। अगर ये ऐसे फैल रही हैं तो इसका क्या मतलब, ये कहीं पीछे से होके आई होंगी। यही तो बात हुआ ना, ये कहीं पीछे से होके आई होंगी। तो अब चलो इनको पीछे मिलाते हैं, देखते हैं क्या होता है।
चलो देखते हैं, इनको पीछे मिलाते हैं। इनको पीछे बढ़ाया और इनको भी पीछे बढ़ाया। जब पीछे बढ़ाया तो हमने क्या बताया, हमने कहा डॉटेड। जब भी पीछे बढ़ाएं तो क्या होना चाहिए, डॉटेड होना चाहिए। प्रकाश किरणें कैसी होनी चाहिए, डॉटेड, है ना। अरे डिलीट हो जाए यार। ठीक। अब हमने देखा कि ये प्रकाश किरणें कहीं यहां पर आके कट कर रही हैं। जब हमने देखा कि प्रकाश किरणें यहाँ पे आके कट कर रही हैं, इस लाइन को थोड़ा और बड़ा कर लिया, ठीक, और उसके बाद इसको इससे मिला दिया और यही बन के क्या तैयार हो गया, प्रतिबिंब। भाई मुख्य अक्ष से मिलाना पड़ेगा और इसको ऐसे मिला दिया। बोलो क्लियर हो गई इतनी बात? यानी यहां से पता चला कि प्रतिबिंब हमारा बन रहा है दर्पण के पीछे, और दर्पण के पीछे बन रहा है तो कैसा बनेगा फिर, आभासी बनता है हमेशा। अब देखो बेटा सीधा है कि नहीं, मुख्य अक्ष के ऊपर होगा तो कैसा होगा, सीधा होगा, नीचे होगा तो है ना उल्टा होगा। तो आभासी व सीधा और वस्तु से बड़ा बनेगा। बोलो इतनी बात बच्चों क्लियर हो गया? सभी को क्लियर यहां तक? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? ठीक, आगे चलते हैं, किसी को कोई समस्या नहीं। तो इस तरीके से हमने देख लिया कि अवतल दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। ठीक है, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। अब हम अगले विडियो में देखेंगे, इस विडियो में अब नहीं पूरा कर पाएंगे क्योंकि हमें खड़े होने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। नहीं तो पेपर पास होता तो हम शायद सोचते भी कि चलो ठीक है थोड़ा दर्द बर्दाश्त करते हैं। सूत से स्लीपर पे आ गए हैं लेकिन दर्द कम ना हुआ है। तो अब अगले विडियो में हम देखेंगे कि उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनते हैं, और अवतल दर्पण द्वारा देख चुके हैं, उत्तल दर्पण द्वारा हम लोग देखेंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, चलिए आज के लिए फिर इतना ही। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much. जाने से पहले ये देखो भाई, जितना पढ़ाया है वो सारा यहाँ लिखा हुआ है, है ना। उत्तल दर्पण द्वारा हम लोग अगले विडियो में देखेंगे। अगर कोई भी बच्चा अभी तक ऐप पे सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो अभी तीन दिनों तक लगातार ऑफर है, यानी जो ऑफर अभी आठ तक था वो ऑफर अब हमने कर दिया है बारह मई तक। ठीक है, बारह मई तक ऑफर है। जो वन ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको है ना, जो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का जो कोर्स है वो आपको सिर्फ और सिर्फ इतने में मिल रहा है, जिसमें आपको मैथ की क्लास मिलेंगी, जिसमें आपको Science की क्लास मिलेगी, जिसमें आपको आ, हिंदी की क्लासेस मिलेंगी, इंग्लिश की क्लासेस मिलेंगी, नोट्स मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें जो कि यूट्यूब पे पॉसिबल ही नहीं है इतना सब कुछ कर पाना। क्लासेस हो जाएंगी बट नोट्स, पीडीएफ, बहुत सारी चीज़ें जो आपको नहीं मिल पाती हैं। गाइडेंस, स्टडी मटेरियल के लिए सैम्पल पेपर तैयार करके देना, एमसीक्यूज देना, टेस्ट देना, ये सब आपको यहाँ मिल जाएगा। ठीक है, चलो अगर जिन्होंने अभी तक ऐप पर इनरोल नहीं किया है वो लोग इनरोल कर लेंगे। मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है, ठीक है, उस पर जाके आप परचेज भी कर सकते हो। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच. ठीक है, थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। अब बहुत जल्दी इंग्लिश की भी क्लासेस मिल जाएंगी। Okay, bye bye, take care.